हेलो एविर्वन वेल्कम बैक टू आजर वीडियो तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आगे डिसकस कर रहे होंगे अबाउट इंपोर्टेंट कॉश्चेंस ओफ पी की वाई एम्टी जो कि दोस्तो आज कल पावर क्वाल्टी इंप्रूमेंट की नाम से भी यह सब्जेक् एक हिस लिवस है तो दोस्तो आज की वीडियो में जो भी टॉपेक्स कॉश्चेंस करें उन में से एक वी को भी स्कृप नहीं करना क्यूंकि आल टॉपेक्स जो सेयर करने वाले हैं एक्जामिसन के पॉइंट व्यू से शुपर इंपोर्टेंट होने वाले हैं तो चलिए द को दें जिससे कि आपका जो है पासंग चांस बढ़ जाए और आप लोग अच्छा माक्स गैन कर पाओ तो दोस्तों फश्ट यूनिट के इंपोर्टेंट कॉस्टेंस आपको देख रहे होंगे जिसमें से फश्ट टॉपिक है पावर क्वाल्टी इसको एक्सप्लें करिए इस इस टाइब से आपको फश्ट यूनिट का पावर क्वाल्टी का टॉपिक करना है जो कि दुस्तों पावर क्वाल्टी के रिलिटिड आपको एक नाएक टॉपिक देखने को मिलेगा इसके बाद दुस्तों आपको सामने दिख रहा होगा वोल्टे सर्ज जिस्टोरेशन फे पाश्टा के दोस्तों यहाँ तक फर्स्ट यूट के इमपौर्टेंट कोईश्टांस कंप्रीट हूए चलते हैं सेकंड यूनिट की और बख्याइन दिख रहे होंगे इसमें से फर्स्ट में आपको डुपाइं जो देख रहा है चार टॉपिक्स यह आपको बिल्गूल भ आपका face shifter and face ankle compensation में difference पूछे लेता है या फिर आप लोग इनको simply पढ़ लेजिएगा यह क्या होते हैं इसके बाद water series and sand compensator यह भी दुस्तो रेगुररी पूछता रहा है तो दुस्तो यहां तक second unit के all important question complete हुए जो कि दुस्तो आपको first जो डिफाइन में देख रहे हैं QST के regarding आपको एक नएक question देखने को मिलेगा इसका working या फिर diagram advantage या फिर इसको define करिए इस type से आपको question देखने को मिलेगा ही मिलेगा इसके बाद unified power quality compensator यह भी दुस्तो रेगुररली पूछता रहा है तो इसको भी आप लोग तैयार कर लिजेगा आपका इतना ही करने से third unit complete ह हो जाएगा जो दुस्तो यहां तक third unit के all IMP complete हुए चलते हैं fourth unit की ओर जो दुस्तो अगर आपको याद हो तो मैंने आपको इस strategy में भूला था कि unit number fourth से अच्छे कासी questions आते हैं आप लोग अपने marks आराम से gain कर सकते हैं सिर्फ fourth unit को करके देखें दुस्तो मैं आपको साफसे पहले बता दूँ कि unit number fourth से आपका transient और harmonic के question जरूर बनता है जो कि दोस्तो प्रिवयाजियर में regularly harmonic और transient के related question पूछा है और इस बार भी काफी जादा chances हैं कि इन दोनों topic के related आपको question देखने को मिलेंगे दोस्तो फोर्थ unit का सेलिवस काफी बढ़ा है लेकिन यहां पर मैंने सिर्फ वही topics questions लिखे हैं जो की important है मैंने विना फालतों का content यहां पर नहीं लिखा है इसलिए दोस्तों आप लोग विना किसी doubt के fourth unit के यह all topic कर लिजेगा जो भी आपको other करना है वो कर सकते हैं लेकिन यह important है इनको बिलकुल भी script मत करना तो दोस्तों first में आपको दिख रह नोट में या फिर long note में देखने को मिलें तो दोस्तों यह inter harmonics जो है हो सकता है इस बार आ जाए जो कि यह काफी आदा important है इसके बाद दोस्तों आपको नीचे साइट देख रहा होगा explain explain में काफी सारे questions topic लिखे हुए है source of transient over voltage दोस्तों over voltage से related जोतने भी topic आपको fourth unit में मिले तो पढ़ ले जीगा over voltage का भी एक ने एक आपको topic देखने को मिलेगा questions देखने को मिलेगा transient over voltage source of transient over voltage यह question एक ही है थोड़ा-थोड़ा answer में difference है harmonic sources from industrial and commercial loads जो कि दोस्तों आपको compare में भी देखने को मिल सकता है या फिर normally भी question पूर सकता है साथ-साथ long and short duration variations जो आपको देख र साथ-साथ दोस्तो harmonics का restoration या फिर गोल सकते हैं improvement यह दोनों ही आपको पढ़ना है साथ-से last में आपको देख रहा होगा harmonics and total demand restoration यह भी दोस्तों आप लोग तैयर कर लीजिगा जो दोस्तों 4th unit के यहाँ पर all important questions complete हुए चलते हैं last and 5th unit की ओर दोस्तों 4th unit का कुछ-कुछ प का manly harmonics के related question पूछता है harmonic analyzer effects, controlling device, harmonic reduction and standards restorations यह भी दोस्तों आपको करना है harmonics के real read आपको दो या फिर तीन question जरूर ही देखने को भी लेंगे वो चाहे short में मिले या फिर long मिले इसलिए दोस्तों आप लोग script करने की गलती बिल्कुल मत करिएगा इसके बाद define में दो topic दिख है actually वो तीन topic है आप लोग इन तीनो topic को अच्छे से तयार करिएगा short note में आपको तीन में से एक topic देखने को मिलेगा last year आपका fast Fourier transform पूछा गया था तो दुस्तों यहां तक के आपके all important questions तयार हो चुके है first से 50 तक के तो दुस्तों आप इन सभी questions को तयार कर लिएजेगा तो दुस्तों previous में यह important questions वाला PDF है उसका काफी सार्ष्रेंट डिमांड करते थे कि मुझे PDF सेंड कर दो तो दुस्तों जब मैं important questions प्रोवाइट करता हूं तो दुस्तों काफी सार्ष्रेंट इस PDF की डिमांड करते हैं जो कि दुस्तों कुछ कुछ इस श्रेंट बहुत सब साथ साथ इंस्टा पर मेसेज करते हैं कि मुझे important questions का PDF प्रोवाइट कर दो जो कि दुस्तों free of cost रहता था तो दुस्तों इस चीज के solution के लिए अपनी website ready हो रही है जहां पर आप सभी को RGPP के related सारा कुछ content देखने को मिल जाएगा important question previous year question paper से लेवा standable strength login सारा कुछ facility आपको सबसे पहले Google पर search करना है rgpvnews.in पर सबसे पहले अपना website दिखेगा rgpvnews.in के नाम से लोगों आपको सान्म दिख रहा होगा इस पर जब आप किलिक करेंगे तो एंसा interface आपको देखने को मिलेगा previous year question paper important video lecture वगेरा examination form वगेरा सारा कोच तो दूस्तों simply आपको important question पर किल आपको यहाँ पर PQIMT का जो है important question वाला PDF डाउलोड करने के लिए बटन दिख जाएगा आपको simply download PDF के option पे click करना है तो आपका PDF डाउलोड हो जाएगा तो कि दूस्तों आप सभी को सामने दिख रहा होगा दूस्तों आप लोग 3.पर जाके simply इस PDF को डाउलोड कर सकते हैं अ best of luck for your examination thank you very much for watching take care love you all